हेलो हेलो नमस्कार, आप क्या हाल चाल मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके बेहतरीन से YouTube channel Thakur sir academy पे। Thakur Sir Academy आप सभी बच्चों के लिए बीएससी का कंटेंट लाता है और आप सभी बच्चों से ये भी रिक्वेस्ट करता है कि आप हमें सपोर्ट जरूर करें, लाइक और शेयर कर जरूर करें वीडियोस को। और आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बीएससी मैथमेटिक्स, बीएससी और बीए दोनों के बच्चों के लिए यहाँ पर ये कहानी चलने वाला है। बीएससी और बीए दोनों बच्चों के लिए है। सेमेस्टर 1 में आपका हायर ट्रिगोनोमेट्री यूनिट 1 का सिलेबस है, यानी यूनिट 1 में पढ़ना हायर ट्रिगोनोमेट्री। और यह हायर ट्रिगोनोमेट्री जो है वो एमजेसी और एमआईसी दोनों बच्चों के लिए कॉमन है। जो हायर ट्रिगोनोमेट्री है वो एमजेसी और एमआईसी वाले दोनों के लिए कॉमन है, मतलब मैथमेटिक्स ऑनर्स वाले और अदर ऑनर्स वाले जो मैथ अपना एक पेपर रखे हुए हैं, इस दोनों के लिए कॉमन। और आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले स्पेशली De Moivre's Theorem पर के स्टेटमेंट और उसके प्रूफ डिस्कस करेंगे। मतलब इस सेशन के अंदर में हम लोग बेसिकली काम करने वाले हैं आज De Moivre's Theorem के ऊपर। और De Moivre's Theorem स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बताते चलूं कि मेरा प्यारा सा ऐप है Thakur Sir Academy, जो आपको प्ले स्टोर पर इजीली मिल जाएगा। सर्च करेंगे प्ले स्टोर पर Thakur Sir Academy, वहां पर आपको मिल जाएगा। वहां पर जो भी हम यूट्यूब पर जो भी क्लासेस वगैरह लेते हैं सबका पीडीएफ यहाँ पे मिलेगा। आप अगर कोई पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल है इलेवन ट्वेल्व बीएससी वाले बच्चों के लिए। पेड कोर्स में दो तरह का फॉर्मेट है, लाइव कोर्सेज है, रिकॉर्डेड कोर्सेज है। कुछ ऐसे कोर्सेज जिसमें लाइव रिकॉर्डेड दोनों मिलने वाला है। हर एक कोर्स में डेमो लेक्चर अवेलेबल है, क्लास नोट्स भी हर एक लेक्चर में अवेलेबल है। आप कभी भी चाहे तो हम अपने अपने टीचर से बात कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं और इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके किसी भी तरह का जानकारी ले सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर है nine one triple five four five one double seven. Examination में कुछ ऐसा लिखा रहेगा क्वेश्चन के फॉर्मेट में, state and prove De Moivre's theorem. Exam में ऐसे लिखा रहेगा state and prove De Moivre's. Statement इसका दो तरह का है, आप ठीक से देखेंगे तो स्टेटमेंट दो वैरायटी का दिखाई देगा, फर्स्ट और सेकंड। आपको हम इसमें बताएंगे कौन सा कब अप्लाई करना है या कब दोनों अप्लाई करना है। सबसे पहली बात स्टेटमेंट को थोड़ा पढ़ते हैं, समझते हैं। यहाँ क्या कह रहा है कि सर एन जो है वो एन कैसा है सर, पॉजिटिव या फिर निगेटिव इंटीजर है। एन पॉजिटिव या निगेटिव इंटीजर है, उस केस में cos theta plus iota sine theta का power n, cos theta plus iota sine theta का power n, cos theta plus iota sine theta का पावर एन होगा तो हम लिख सकते हैं इसको cos n theta plus iota sine n theta. देख लो ये जो पावर था ना एन, ये जो पावर था ना इसका एन, वो पावर एंगल के मल्टीप्लाई में आ गया। दिख रहा है आपको पावर कहाँ चला गया, एंगल के मल्टीप्लाई में। पावर कहाँ चला गया सर, एंगल के मल्टीप्लाई।
अगर पॉजिटिव निगेटिव में से कोई भी इंटीजर है तो। और अगर फ्रैक्शन हो, फ्रैक्शन का मतलब हुआ कि सर पी बाई क्यू के फॉर्म में हो पावर, तो उस केस में आप जो है फ्रैक्शन कैसा भी हो सकता है, पॉजिटिव या निगेटिव। उस केस में one of the value, one of the value of किसका, कॉस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा का power n is cos n theta plus iota sine n. मतलब कि अगर फ्रैक्शन पावर है तो उसका बहुत सारा वैल्यू हो सकता है, बट उसमें से एक वैल्यू वही आएगा पावर एंगल के मल्टीप्लाई। अब देखो De Moivre साहब कितने बड़े विद्वान थे, उन्होंने क्या किया कि भैया मल्टीप्लिकेशन का लफड़ा ही खत्म कर दिया। अगर पावर मान लो cos theta plus iota sine theta का पावर दस हो गया, दस बार मल्टीप्लाई करना बहुत चैलेंजिंग काम था, लेकिन उन्होंने क्या किया, शॉर्टकट में मामला निपटा दिया भैया कि अगर कॉस प्लस आयोटा साइन के फॉर्म में कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है, यानी पोलर फॉर्म में है, तो उस केस में पावर को डायरेक्ट आप एंगल के मल्टीप्लाई में ला के लिख सकते हो। इससे बेहतरीन कंसेप्ट क्या हो सकता है, आप कल्पना कीजिए। समझ रहे बात? हाँ, तो ये हम चर्चा कर रहे थे कि भैया आपको कब ये लगाना है, कब ये लगाना है, कब दोनों लगाना है। जब एग्जाम में सिर्फ पॉजिटिव या निगेटिव इंटीजर लिखा हो तो पहला स्टेटमेंट को आपको अप्लाई करना है, ठीक। अगर एग्जामिनेशन में सिर्फ लिखा हो रेशनल इंडेक्स, रेशनल नंबर या सिर्फ state and proof De Moivre's theorem, तो आपको दोनों दिखाना होगा, दोनों पे बात करनी, ठीक है। यानी कि इंटीजर के केस में सिर्फ फर्स्ट पे काम कर देना है, बाकी निगेटिव फ्रैक्शन दिया हो या नहीं कुछ लिखा हो तब भी आपको दोनों ही स्टेटमेंट लिखने हैं और दोनों को प्रूफ करने हैं। हम लोग प्रूफ स्टार्ट करते हैं, प्रूफ सीखते हैं। प्रूफ क्या सीखेंगे सर कि भैया पहला से स्टार्ट करेंगे, दूसरा तीसरा सब पे चले आएंगे। पहला में भी आप देखोगे तो दो केस यहाँ निकल के आता है। एन अगर पॉजिटिव या निगेटिव इंटीजर है तो पहला केस में चलते हैं कि सर जब एन क्या हो, पॉजिटिव इंटीजर हो तब। तो व्हेन जब पहला केस में चलते हैं हम लोग सर, एन कैसा हो सर, पॉजिटिव इंटीजर हो। एन अगर पॉजिटिव इंटीजर होगा तो इसको प्रूफ करेंगे और इसी से बाकी धीरे धीरे करके हम लोग का निकल जाएगा। इसलिए मैंने कहा था इसको प्रूफ करने के बाद आप इस दोनों को आसानी से प्रूफ कर सकते हैं। तो मेन हीरो यही है। तो चलिए बात करते हैं इसमें। अच्छा, इसको प्रूफ करने का तरीका थोड़ा सा हम दूसरे वे से लेके चले, क्योंकि इसको प्रूफ जो करेंगे हम लोग दूसरे वे का सेंस मतलब क्या हुआ, इसमें और भी फार्मूला हम सीख लेंगे, ऐसा प्रूफ करने का वे रखते हैं। नॉर्मली अगर पावर एन है, जैसे पावर दस है, तो पहले स्क्वायर निकाले, पावर तीन निकाले, पावर चार निकाले, पावर पाँच निकाले, इस प्रकार से दस तक निकाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रूफ करने का वे हम आपको अलग सिखाएंगे जिससे आप नए फार्मूला भी सीख लें।
तो चलिए यहाँ पर पहले बात करते हैं एन जब पॉजिटिव इंटीजर है तब हम यहाँ पर बात करेंगे सर कॉस थीटा वन प्लस में आयोटा साइन थीटा वन, और फिर इंटू में इंटू में कॉस थीटा टू प्लस में आयोटा साइन, यानी कि हम नॉर्मली दो पोलर फॉर्म ले लिए अपने तरफ से। अब इसको मल्टीप्लाई करने का कोशिश करें, कॉस थीटा टू से मल्टीप्लाई करो दोनों को, हमारे पास आएगा सर कॉस थीटा वन इंटू में सर कॉस थीटा टू कर दिए, फिर कॉस थीटा टू से इसको मल्टीप्लाई करेंगे प्लस आयोटा इंटू में साइन थीटा वन इंटू में कॉस थीटा टू, काम हो गया। फिर चलिए सर अब आयोटा साइन थीटा टू से मल्टीप्लाई करेंगे, iota into cos theta one into में साइन थीटा टू, उसके बाद फिर ये आयोटा ये आयोटा मिलके आयोटा स्क्वायर हो जाएगा जो कि माइनस, अब माइनस हो जाएगा और साथ में कितना sir sine theta one into sine theta two, sine theta one into sine theta, ठीक है बंधु। हाँ मल्टीप्लाई के लिए सिंपल प्रोडक्ट था। अब हम क्या करेंगे सर, जिसमें आयोटा नहीं है उसको एक साथ रखेंगे। जैसे इसके पास आयोटा नहीं है, इसके पास आयोटा नहीं है, अगर आयोटा नहीं है तो उस केस में हम क्या करेंगे सर, आयोटा अगर नहीं है तो उस केस में हम क्या करेंगे, दोनों को साथ रख लेंगे। मतलब हम अगर कहें तो हमने ये काम किया कि रियल पार्ट को एक साथ रखा। रियल पार्ट में आता है सर अपने पास में cos theta one into cos theta two, और फिर माइनस में साइन थीटा वन इंटू में साइन थीटा टू। उसके बाद बात करेंगे सर, उसके बाद उसके बाद जो भी अपने पास बचा हुआ है उसमें से आयोटा वाला पार्ट में से आयोटा कॉमन ले लेना है, इस दोनों में से आयोटा कॉमन ले लेना है। यहां बचेगा sine theta one into cos theta two plus में cos theta one into sine theta two, मतलब साइन थीटा वन इंटू में कॉस थीटा टू और फिर प्लस में साइन या प्लस में cos theta one into sine theta, यही था। हाँ सर। और आप यहाँ पर देखोगे एक प्यारा सा फार्मूला काम कर रहा, cos A cos B minus sine A sine B, cos A cos B minus sine A sine B, और प्लस आयोटा इंटू में प्लस में आयोटा इंटू में प्लस में आयोटा इंटू में sine theta one into sorry sine A cos B plus में कॉस ए साइन बी। मतलब कॉस ए प्लस बी का फार्मूला यहाँ पे आ रहा है थीटा वन प्लस में थीटा टू, और इसमें आ रहा है sir sine iota into sine A plus B का फार्मूला थीटा वन प्लस में थीटा टू।
क्लियर बात? एकदम सिंपल और आसान था। जब हमने दो कॉम्प्लेक्स नंबर के दो पोलर फॉर्म को मल्टीप्लाई किया, कॉस थीटा वन प्लस में iota sine theta one into cos theta two plus iota sine theta two, तो कॉस साइन को फर्क नहीं पड़ा बट एंगल ऐड हो गया, theta one plus theta two आ गया, एंगल ऐड हो जाता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगेन अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे इसमें sir cos theta one into में कॉस थीटा वन प्लस में आयोटा साइन थीटा वन को, मैं इसको लिख लेता हूं ऐसे करके, हैं? तीन बार हमें लिखना, तीन बार मल्टीप्लाई करना। ए का मतलब cos theta one into sine theta plus iota sine theta one into में कॉस थीटा टू प्लस में आयोटा साइन थीटा टू, फिर उसके बाद कॉस थीटा थ्री प्लस में आयोटा साइन थीटा। सही है, बिल्कुल सही है। सही होने के बाद आप यहां पर से एक चीज और देख सकते हो, जब आपने इस दोनों को मल्टीप्लाई किया था, इस दोनों को मल्टीप्लाई किया था तो उसका रिजल्ट आपके सामने ये है, है ना, बिल्कुल। तो हम इस रिजल्ट को यहाँ पर लिख लेते हैं, जो कि हमारे पास में कॉस थीटा वन प्लस में थीटा टू और प्लस में आयोटा इंटू में साइन थीटा वन प्लस में थीटा टू, और उसके बाद इंटू में, इंटू में अगर हम चलें तो हम कह सकते हैं इसका मतलब कॉस थीटा थ्री प्लस में आयोटा साइन थीटा थ्री। बहुत बढ़िया, मतलब दोनों का प्रोडक्ट जो है हम यहाँ जो निकाले थे उसको एज it लिख दिए। अब फिर इसको मल्टीप्लाई करें, ये इससे मल्टीप्लाई करेगा, इसका मतलब हम लिखेंगे यहाँ पर से sir cos theta one plus में थीटा टू, उसके इनटू में पहुंचा देंगे कॉस थीटा थ्री, फिर प्लस। अब हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा आयोटा इनटू में iota into sine theta one plus में थीटा टू इंटू में कॉस थीटा फिर प्लस। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ तो cos theta one into cos theta one plus में थीटा टू और उसके इंटू में साइन थीटा थ्री। अच्छा आयोटा भी तो लेगा ये, बिल्कुल लेगा सर। अच्छा एक बात ये बताओ, जब ये इससे मल्टीप्लाई करे तो आयोटा स्क्वायर लेगा तो माइनस तो होना ही है, तो माइनस में आ जाएगा अपने पास में साइन थीटा वन प्लस में थीटा टू इंटू में साइन थीटा थ्री।
अब देखो ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ना मेरे भाई, ये पार्ट और ये पार्ट जो दिख रहा है, इसमें दोनों में ही आयोटा नहीं है, मतलब ये रियल पार्ट है। रियल पार्ट को आपको हमेशा साथ ही रखना है। इसका मतलब यहां पर से हम लोग ऐसे कर लेंगे भाई, cos theta one, cos theta one plus में थीटा टू, ये इंटू में कॉस थीटा थ्री है, और इसके बगल में ला रहे हैं हम लोग साइन थीटा वन प्लस में थीटा टू इंटू में साइन थीटा। हमने क्या किया इसमें, हमने क्या किया इसमें सर, हमने क्या किया इसमें, तो हमने ये काम किया कि जो रियल पार्ट है जिसमें आयोटा नहीं है उसको एक साथ ला के लिख दिए, अब प्लस के साथ, फिर प्लस के साथ आयोटा इंटू आयोटा वाला है उस समय से आयोटा हम कॉमन ले लिए। ये अपने पास साइन थीटा वन और plus theta two, sine theta one plus में थीटा टू इंटू में कॉस थीटा थ्री है, फिर प्लस नहीं माइनस, प्लस ही होगा, सॉरी ये वाला है, हाँ सर प्लस, प्लस में आ जाओगे तो कॉस थीटा वन और प्लस में theta two into sine theta three. बहुत सुंदर है। अब अब मुझे ये बताना कि इसमें फिर से फार्मूला काम कर रहा है क्या, cos A cos B minus sine A sine B, yes sir, यानी कि फिर से फार्मूला काम कर रहा है cos A plus B, theta one plus theta two A हो गया, बी में आ गया थीटा थ्री। और अगर हम बात करेंगे इसमें तो हम देख रहे हैं कि प्लस आयोटा इंटू इसमें भी फार्मूला काम कर रहा है, साइन ए कॉस बी और फिर plus cos A sine B, sine A plus B plus C, theta one plus theta two plus theta. अब आपके सामने सारा कहानी, सारा कहानी आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है बिल्कुल सर। अब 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 सुनो सुनो, ये जो तीन कॉम्प्लेक्स नंबर को आपने या तीन पोलर फॉर्म को आपने मल्टीप्लाई किया तो तीनों के एंगल का एडिशन होता है, इतना बात तो आपको समझ में आ गया। हाँ सर, अगर हम चार का करेंगे चारों के एंगल का एडिशन होगा। इस प्रकार से अगर हम लोग एन कॉम्प्लेक्स नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कॉस थीटा वन प्लस में आयोटा साइन थीटा वन, फिर साथ में जो है कॉस थीटा टू प्लस में आयोटा साइन थीटा टू, और उसके बाद अगर हम बात करेंगे यहां पर से तो कॉस थीटा एन और प्लस में आयोटा साइन थीटा एन अगर होगा, इन that case में हम क्या कर सकते हैं सर, इस केस में हम ये कर सकते हैं कि भैया अब बहुत सारा कॉम्प्लेक्स नंबर मल्टीप्लाई में आ गया तो दो पे एंगल ऐड होता है, तीन पे भी एंगल ऐड होगा, चार पे भी एंगल ऐड होगा, एन कॉम्प्लेक्स नंबर होगा तभी भी एंगल एडिशन होगा। ये ऐसे ही चलता है सिमिलरली करके, है ना, जैसे हमने यहाँ पर कहा सिमिलरली आप लिख सकते हो। इसका मतलब इसका एंगल जो है ना कॉस थीटा वन अब प्लस में थीटा टू अब प्लस में अप टू कहाँ तक, थीटा एन तक है। अब प्लस में सर आयोटा इंटू में साइन थीटा वन प्लस में theta two plus theta three up to theta N. और एक और खास बात याद रखिएगा मेरे भाई, ये जो आपने पास आपको दिया हुआ है, ये जो दिया हुआ है ये क्या है, खुद में एक जबरदस्त फार्मूला है कि कितने सारे कॉम्प्लेक्स नंबर अगर पोलर फॉर्म में हो, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स नंबर पोलर फॉर्म में हो, सिमिलरली करके यहाँ लिख लो, ज्यादा मजा आएगा। यहाँ पर सिमिलरली कर देता हूँ, इसी प्रकार से हम चलेंगे आगे तो ऐसा हो सिमिलरली बहुत सारे कॉम्प्लेक्स नंबर अगर मल्टीप्लाई में होगा तो एंगल को हम ऐड कर सकते हैं। ये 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 आपको याद रखने हैं, याद रखें, ये जरूरी चीज है, याद रखेंगे, इसका काम हो पड़ेगा आपको क्वेश्चन वगैरह सब बनाने में। फार्मूला याद भी रखना, एंगल्स को जोड़ना है पोलर फॉर्म में। अच्छा सर, अब हमने कहा कि अगर सारे एंगल को सेम कर दिया जाए, मतलब theta one, theta two, theta three, जितना भी एंगल है सबको सेम कर दिया जाए, उसका नाम रख दिया जाए थीटा। हमने सारे एंगल को कहा थीटा है, अभी एंगल क्या है सर, थीटा है। ऐसा क्यों कर रहे तो सोचो ना, x into Y into Z का वैल्यू मान लो दस है, तो अगर एक्स वाई जेड तीनों के जगह, मतलब x तो छोड़ दो, वाई जेड के जगह पर अगर हम x ही पुट कर दें या एक्स वाई जेड तीनों को x ही रख दें तो एक्स क्यूब का पावर एक्स, एक्स का पावर थ्री बराबर टेन हो जाएगा। का मतलब क्या, अगर सेम बनाना है, पावर में लाना है, जैसे हम कह रहा हूं यहाँ पर एक्स वाई जेड है, एक्स वाई जेड का वैल्यू दिया हुआ है, एक्स वाई जेड को अगर पावर में चेंज करना है किसी एक नंबर के पावर, मान लो कि हमें टी के पावर में चेंज करना है, तो हम एक्स बराबर टी वाई बराबर टी, मतलब सब के जगह पर टी पुट कर देंगे, ये हो जाएगा टी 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 का पावर थ्री, मतलब सबको सेम क्वांटिटी करोगे तो पावर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसलिए हम यहाँ पर सभी को सेम बना रहे हैं ताकि ये पावर में कन्वर्ट हो जाए। तो इसका मतलब यहाँ पर से आप ये कह सकते हो कि कॉस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा, फिर कॉस थीटा, मैं इसको लिख रहा हूँ एल एच एस को, कॉस थीटा और फिर plus iota sine theta up to कहाँ तक सर, कॉस थीटा और प्लस में आयोटा साइन थीटा।
ये जो मामला है ये n टाइम्स मल्टीप्लाई हुआ, ये n टाइम्स मल्टीप्लाई, n टर्म्स है थीटा वन से लेकर थीटा n तक। अच्छा, इसके बाद आप यहां पर से देखोगे इसके एंगल्स कैसे हो गए, तो cos theta plus theta plus theta plus theta, n बार थीटा मल्टीप्लाई हुआ, प्लस में iota into sine theta plus theta plus theta, theta plus theta plus theta, कितना बार मल्टीप्लाई हुआ सर, एन मल्टीप्लाई हुआ। समझ रहे हो बात? अगर हम देखें सेम चीज एन बार मल्टीप्लाई हुआ है और आपको अच्छा दिखना है तो आप इसको लिख सकते हो, एन टर्म्स तक भी लिख सकते हो। लेकिन सेम चीज अगर आपने एन बार मल्टीप्लाई किया है, मैं यहाँ लिख ही देता हूँ एन टर्म्स तक ताकि और ज़्यादा थोड़ा लुक अच्छा लगे। एन टाइम्स इसको मल्टीप्लाई किया आपने और ये जो मल्टीप्लिकेशन यहाँ पर हुआ है ये भी एन टर्म्स तक हुआ है, प्लस में टर्म्स लिखते हैं हम लोग, हाँ? यहाँ भी टर्म्स। तो जब आप एन टर्म्स तक मल्टीप्लाई करते हैं तो एंगल क्या होगा, ऐड होगा। ठीक है, यानी कि सीधा समझो कि मल्टीप्लाई आपने किया तो एंगल ऐड हुआ। मल्टीप्लाई सेम चीज को आप एन टाइम्स करेंगे, इसका मतलब लिखेंगे power n, cos theta plus में आयोटा साइन थीटा का पावर एन लिखेंगे। और उसके बाद अगर हम बात करेंगे, उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो हम कह सकते हैं यहाँ पर से sir cos n theta plus में आयोटा साइन एन, बस इतनी सी बात है। पावर एंगल के मल्टीप्लाई में चला गया। ये केस था पहला वाला, जब आपने कहा था कि n कैसा होगा सर, जब आपने कहा कि n जो है वो पॉजिटिव इंटीजर है तब। अब बात करते हैं इसमें जब n क्या हो, निगेटिव इंटीजर हो तब, व्हेन n जो है वो निगेटिव इंटीजर है तब। अगर निगेटिव इंटीजर है इसका मतलब n का वैल्यू कोई माइनस का नंबर होता होगा, n का वैल्यू कोई माइनस का नंबर होता होगा, जैसे n का value minus two, minus five, minus seven, minus eight, ये हो गया इंटीजर, निगेटिव इंटीजर। तो हमने सोच लिया कि सर यहाँ पर से कि n जो है ना, n वो बेसिकली जो है n बराबर माइनस एम, n बराबर क्या सोच लिया सर, माइनस एम है। यहाँ पर m जो है ना, m वो पॉजिटिव इंटीजर, क्या है, पॉजिटिव इंटीजर। बहुत बढ़िया।
अब जो है यहां पर से अगर देखा जाए, अब जो यहां पर देखा जाए तो भैया एक बात बताओ मुझे यहाँ पर कि अब कॉस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा के पावर एन को ही ना ब्रेक करना है, हाँ सर, लेकिन इसको कर देना है cos theta plus iota sine theta का पावर माइनस एन, एन के जगह पर माइनस। अब ये पावर जो है माइनस है नीचे आके शिफ्ट होएगा तो प्लस बन जाएगा, मतलब cos theta plus iota sine theta का पावर जो है वो अपने पास में m हो जाएगा। अब पावर जो है यहाँ पर m हो गया तो m plus हो गया, m जो है वो पॉजिटिव इंटीजर है। इस केस के हिसाब से, फर्स्ट कंडीशन के हिसाब से अगर ये पॉजिटिव इंटीजर है तो इसको मल्टीप्लाई में भेज सकते हैं पावर को, है ना, बिल्कुल सर। इसका मतलब हम यहां से ये कह सकते हैं ये हो जाएगा वन अपॉन में वन अपॉन में कॉस एम थीटा प्लस में आयोटा साइन एम थीटा। बहुत सुंदर है। फिर इन, अच्छा ये आ गया तो इंटू कहाँ से आ गया? नहीं इंटू आया नहीं, हम ला रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं सर, इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड कर रहे हैं, कॉस एम थीटा और प्लस में आयोटा साइन एम थीटा और डिवाइड नहीं माइनस, प्लस तो है पहले से, माइनस लाओ, तो यहाँ पर हमने माइनस कर दिया, ठीक है भाई। और उसके बाद यहीं चीज आ जाएगा cos m theta minus iota sine m. बहुत सुंदर, बहुत लाजवाब। अब पावर जो है, सॉरी पावर बोल रहा हूँ, ऊपर वाला को ऊपर वाला से मल्टीप्लाई कर लो, इसका मतलब कॉस एम थीटा प्लस नहीं माइनस में iota sine m theta, sine m, और डिवाइड में हम कह सकते हैं कॉस एम थीटा का स्क्वायर, आप फिर माइनस में आयोटा साइन एम थीटा का स्क्वायर। सही बात, एकदम सही। अब यहां पर देखोगे तो cos m theta, cos m theta minus iota into sine m theta, अब बट्टा में सर यहां पर से लिखोगे cos, cos square m theta, और फिर plus sine square m theta. Plus कहाँ से आ गया सर? इतना बात तो आपको समझ में आता होगा कि भैया पावर आयोटा का दो होगा तो माइनस, माइनस पहले से तो प्लस। इसका मतलब हमारे पास आ गया sir cos m theta minus iota sine m. और इस बात को अगर समझ गए हैं, ये वन हो चुका है तो नीचे लिखने की आवश्यकता नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। अच्छा ये भी जानते हैं कि कॉस में अगर हम एम थीटा को माइनस एम थीटा लिख दे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, नहीं सर, क्योंकि cos minus theta cos theta होता है। बट यहाँ पर प्लस करेंगे तो हम लिख सकते हैं साइन में क्या चाहिए, माइनस एम।
अब माइनस एम जो है ना, माइनस एम उसके जगह पे लिख सकते हैं आप एन। इसका मतलब आप कह सकते हो यहाँ पर से कॉस एन थीटा और प्लस आयोटा साइन एन, काम तमाम, प्रूफ तैयार। अब केस नंबर हम चलते हैं सर थ्री के ऊपर, मतलब जब अपने पास एन क्या हो, फ्रैक्शन हो, when n is equal to fraction, n बराबर फ्रैक्शन हो। फ्रैक्शन का मतलब यहाँ पर से एग्जामिनेशन में ये हो सकता है, हाँ रेशनल भी हो सकता है, रेशनल इंडेक्स बोलो, फ्रैक्शन बोलो, जो भी बोलना है आप बोल सकते हो। हाँ, तो इस केस में आपको क्या करना है, इस केस में n को एक फ्रैक्शन मान लेना है। n को हमने एक फ्रैक्शन नाम दे दिया। अब जो भी नाम आपको देने का इच्छा हो दे सकते हो। हमने यहाँ पर n का नाम रख लिया सर, n बराबर में n बराबर p by q। यहाँ पर कह दिया सर कि p जो है ना वो एनी इंटीजर, एनी का मतलब प्लस या माइनस हो सकता है, और q जो है ना वो पॉजिटिव इंटीजर, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब कभी कोई फ्रैक्शन लिखा होता है ना, जनरली ऊपर में माइनस होता है, नीचे में नहीं होता है। थ्री बाई माइनस टू नहीं होता है, माइनस थ्री बटा टू होता है। यानी कि न्यूमरेटर पार्ट किसी भी तरह का नंबर हो सकता है, इंटीजर प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, लेकिन डिनोमिनेटर सिर्फ पॉजिटिव होगा। आप पॉजिटिव होगा तो आपको ये अलग से बोलने की आवश्यकता नहीं कि जीरो को छोड़ के, पॉजिटिव का मतलब ही हो गया भैया जीरो यानी शामिल नहीं है, ठीक है। तो अगर मैंने कहा कि एक बार बताओ कि कॉस थीटा बट्टा क्यू है, अब प्लस में आयोटा साइन थीटा बट्टा क्यू है, है ना, इसका पावर जो है, इसका पावर हमने डाल दिया आ, कि क्यू है। अपने मन से एक रिलेशन तैयार कर रहे हैं, क्यों, वो भी चर्चा हो जाएगा। तो देखो क्यू जो है वो क्या है, क्यू क्या है सर, क्यू पॉजिटिव इंटीजर है। ये पावर एंगल के मल्टीप्लाई में जा सकता है क्योंकि पॉजिटिव इंटीजर वाला प्रूफ तो आप कर चुके हैं। Yes sir, plus iota into sine Q theta बट्टा में क्यू। हम यहां से देखेंगे दोनों का क्यू क्यू कैंसिल हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं इसका मतलब ये हो जाएगा कॉस थीटा अब प्लस में आयोटा साइन। बहुत बढ़िया है, एकदम बढ़िया है। इसका मतलब हम यहां से ये कह सकते हैं कि सर इसको उल्टा लिख रहा हूं, इसको इधर लिख रहा हूं, तो कॉस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा बराबर में आप लिख सकते हो कॉस थीटा बटा क्यू और प्लस में आयोटा साइन थीटा बटा क्यू लिख सकते हैं सर, लिख सकते हैं।
लिख सकते हैं। अगर लिख सकते हैं इसका मतलब आप यहां पर से ये बताओ कि दोनों तरफ अगर हमने पावर कर दिया, दोनों तरफ में हमने अगर पावर लगा दिया वन बाई क्यू मतलब क्यूएथ रूट लगा दिया तो क्या होगा। हम यहां पर से दोनों तरफ क्यूएथ रूट लगाते हैं, टेकिंग क्यूएथ रूट, दोनों तरफ अगर क्यूएथ रूट लगा देंगे तो क्या होगा। क्यूएथ रूट का मतलब होता है कि फ्रैक्शन मतलब वन बाई क्यू पावर आपने करा, वन बाई क्यू पावर का मतलब बहुत सारा वैल्यू, क्योंकि फ्रैक्शन पावर का मतलब मेनी वैल्यू, तो मेनी वैल्यू में से एक वैल्यू जो है वो डायरेक्ट इसके पावर वन बाई क्यू करने से मिलेगा। इसका मतलब यहां पर से कह सकते हैं one value of, therefore one value of इसका सर कॉस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा का power one by Q is equal to cos theta बटा क्यू प्लस में आयोटा साइन थीटा बटा क्यू का पावर कितना हो जाएगा। मैंने क्या किया, दोनों तरफ पावर क्यू रख लिया। ठीक है बंधु, अरे रे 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 इसमें छूट गया था पावर, ओ सॉरी, यहाँ पावर क्या था, क्यू था, ये पावर नहीं आएगा कि आपने पावर क्यू कर दिया, इसका मतलब क्यू से क्यू कर चुका होगा। अब इसमें पावर पी कर देंगे तो पी बाई क्यू बन जाएगा। हाँ सर, इसका मतलब अब दोनों तरफ हम पावर लगा देते हैं, taking power, taking P power on both side, taking P power on both, दोनों तरफ पावर पी लगा देते हैं, यहां भी कर देना ऑन बोथ साइड्स। जैसे ही पावर पी लगाओगे इसका मतलब इसका सीन क्या बनेगा, one value of, therefore one value of इसका कॉस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा का पावर, अब जब इसके पावर पी पड़ेगा तो ये हो जाएगा पी बटा क्यू इज इक्वल टू में कॉस थीटा, कॉस थीटा बटा क्यू प्लस में आयोटा साइन थीटा बटा क्यू का होल पावर पी। अब पी चूंकि पॉजिटिव या निगेटिव कोई भी इंटीजर हो सकता है, एनी इंटीजर ना, और दोनों केस हम प्रूफ कर चुके हैं कि पी पॉजिटिव इंटीजर होगा तब भी पावर मल्टीप्लाई में जा सकता है, निगेटिव होगा तभी मल्टीप्लाई में जा सकता है। इसका मतलब हम इसको एक और बार लिख दें तो लिखेंगे one value of, one value of किसका, कॉस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा का पावर पी बटा क्यू बराबर कितना सर? कॉस पी बट्टा क्यू थीटा, पावर मैंने मल्टीप्लाई में ले आया, साइन पी बट्टा क्यू थीटा, बहुत बढ़िया। अब पी बट्टा क्यू का नाम हमने रखा था एन, इसका मतलब आप फाइनली यहां से कह सकते हो hence one value of one value of इसका सर कॉस थीटा प्लस में आयोटा साइन थीटा का power n is equal to में इज इक्वल टू में cos n theta plus iota sine theta. ये फाइनली आपके सामने जो है प्रूफ तैयार हो गया। उम्मीद करता हूं कि बढ़िया से समझा पाऊंगा, समझा पा पाया होऊंगा, क्योंकि ये जो अपने पास है क्वेश्चन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थ्योरम जो है ये वाला, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, आप इसको जरूर अपने कॉपी में सजा लीजिएगा और दिमाग में भी। अगर आपको इस थ्योरम का प्रूफ अच्छा लगा हो, मजा आया हो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। अगर किसी तरह का दिक्कत रह गया होगा तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा, हम उस दिक्कत को दूर करने का कोशिश करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर। तो आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं, मुलाकात करते हैं आपसे अगले लेक्चर में। तब तक घर पर ही मुस्कुराते रहिए, खूब मन ला के पढ़ते रहिए और वीडियो को लाइक करते जाइएगा, मित्रों के बीच में शेयर करते जाइएगा। नए बच्चे जो भी जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Bye bye.